अगर 2007 में, अब मैं 2007 क्यों बोल रहा हूं इसके पीछे मैं कहानी बताऊंगा, लेकिन अगर 2007 में आप केवल पच्चीस हजार रुपए अगर Lumpsum mutual fund SIP में आप डाल दिए होते, I would say Lumpsum, आप पच्चीस हजार, आप केवल पच्चीस हजार डाल दिए होते ना, तो आज उसकी वैल्यू लगभग तीन लाख रुपए होती। स्वागत है सबका आज की वीडियो में। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली, इसलिए बहुत ध्यान से बने रहना, क्योंकि power of Compounding की जो ताकत है आज की वीडियो में रियल में दिखाने वाला हूं आपको। ये बात 2007 की है, मैं एक एज्यूम कर रहा हूं आज, चलो मुझे कुछ सालों से पता चला है कि म्यूचुअल फंड SIP की ताकत क्या होती है। जब पैसे आप धीरे धीरे ना सेव करते हो पैसे, और पैसे सेव करने के बाद आप पैसे इन्वेस्ट करते हो ना, तो क्या ताकत देखने को मिलती है। क्योंकि आपको बताऊं, अगर 2007 में, अब मैं 2007 क्यों बोल रहा हूं इसके पीछे मैं कहानी बताऊंगा, लेकिन अगर 2007 में आप केवल पच्चीस हजार रुपए अगर Lumpsum mutual fund SIP में आप डाल दिए होते, I would say Lumpsum, आप पच्चीस हजार, आप केवल पच्चीस हजार डाल दिए होते ना, तो आज उसकी वैल्यू लगभग तीन लाख रुपए होती। ये होता है कंपाउंडिंग की ताकत। अब बोलोगे सर तीन लाख कैसे हो जाती, कैसे तीन लाख हो जाती? क्योंकि म्यूचुअल फंड में क्या ऐसे रियल में फंड है जो अमाउंट इतना देते हैं। एक फंड की बात करूंगा आज की वीडियो में। अब 2007 की कहानी में क्यों कह रहा हूं, क्योंकि मैंने ग्रेजुएशन 2007 से 2011 के बीच में किया। अब ग्रेजुएशन के बीच में ये चीज हमेशा सोचता हूं कि एक समय पहले मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया, काश मुझे कंपाउंडिंग की ताकत का पहले पता होता। इसीलिए जो वीडियो आप देख रहे हो ना, हो सकता है नौजवान लोग देख रहे होंगे, 20 से 30 साल वाली एज वाली वीडियो देख रहे होंगे, तो आज मैं इसलिए आपको बता रहा हूं क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोग आने वाले समय में पछताओ जैसे मैं पछता रहा हूं। सिंस इन्वेस्टिंग की जर्नी जब मैंने स्टार्ट किया, हो सकता है क्योंकि 25 26 में इन्वेस्टिंग की जर्नी शुरू किया था, अब 26 आज लगभग 4 से 5 साल हो रहे इन्वेस्टमेंट को लेके, लेकिन मुझे यही सोचना, हमेशा ये सोचता था काश ये चीज मुझे पहले पता चलती, क्योंकि मुझे मालूम है अगर ये कंपाउंडिंग की ताकत, अगर मैं, क्योंकि 2007 में मेरी कॉलेज की फीस ही तो पचास हजार हुआ करती थी, तो अगर उस 50 में से मैं पच्चीस हजार भी निकाल के ना म्यूचुअल फंड में डाल दिया होता तो लिटरली आज 3 लाख वैल्यूज ऊपर होती। अगर 50 डाल दिया होता तो आज लगभग 6 लाख वैल्यू ऊपर होती। ये लोग, बहुत लोग समझ नहीं पाते इन चीजों को, राइट। अब बोलोगे कैसे हो पाएगा, क्योंकि ये ना बड़ा सिंपल फंडा है, बहुत सिंपल कैलकुलेशन है। आप अगर बैंक में पैसे डालते हो आपको केवल मिलता है साधारण ब्याज, सिंपल इंटरेस्ट 5 से 6%, इससे ज्यादा नहीं मिलता। अब केवल इंटरेस्ट आपको हर साल मिलता है, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिलता है।
राइट। जब आप म्यूचुअल फंड में पैसे डालते हो, आपके पैसे जब इन्वेस्ट होते हैं बहुत सारी कंपनी में, तो बहुत सारी कंपनी में इन्वेस्ट होने के बाद आपको पैसा कंपाउंडिंग मिलता है, मतलब आपको इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट मिलता है। अब हो सकता है काफी लोग को ये बात पता होगी, लेकिन मैं एक मोटिवेशन देना चाहता हूं लोगों को कि देखो, अगर इतना छोटा सा अमाउंट इन्वेस्ट करके इतना बन सकता है तो डेफिनेटली आज अगर 20 से 30 साल आपकी एज है ना, तो मैं तो बोलूंगा बिल्कुल देर मत करना, आप बहुत देर मत करना। अगर आज वीडियो में आ गए हो मतलब कहीं ना कहीं भगवान की कृपा आपके पास है कि यार आपको ये वीडियो देखने को मिल गई है। बहुत लोगों को पता नहीं चल पाता, समझ नहीं आता भाई उनको कि म्यूचुअल फंड SIP क्या होती है। सब सोचते हैं स्टॉक मार्केट में पैसा जा रहा है, मेरा पैसा चला जाएगा। अरे कुछ लोग का पैसा गया था, मेरे पड़ोसी, मेरे रिश्तेदार, उनका पैसा गया था, आज पैसा नहीं मिल रहा है। तो ये ना भ्रम दूर करने वाला हूं आपका यार, क्योंकि हमें ये चीज पता चल गया है कि रियल में इन्वेस्टिंग करने के बाद हम पैसा थोड़ा-थोड़ा जोड़ते हैं तो पैसा बनता है। आप बोलोगे बहुत सारे ऐसे फंड है, एक फंड के बारे में बताऊंगा क्योंकि ये फंड ना 16 साल से भी पुराना फंड है। अब 16 साल से पुराना फंड है, रेट ऑफ इंटरेस्ट इतना शानदार दिया इसने कि आज वैल्यू लगभग 25,000 की वैल्यू लगभग 3,08,000 हो गई। तो अगर, अगर मैंने इन्वेस्ट किया होता, ये मेरी हुआ नहीं है, लेकिन अगर किया होता तो, लेकिन अगर मुझे पता चला होता ना डेफिनेटली मैं उसमें इन्वेस्ट कर दिया तो, लेकिन मुझे पता नहीं था। चलो खैर कोई बात नहीं। अब बोलोगे कौन सा फंड है और कैसे वैल्यू बनती है, ये होता है Lumpsum की ताकत। आप जब म्यूचुअल फंड में स्टार्ट करते हो तो एक होता है पर मंथ थोड़ा थोड़ा पैसा जमा करना, दूसरा होता है कि Lumpsum मतलब वन टाइम, एक बार आपने डाल दिया पैसा भूल गए। अभी वो Lumpsum का टाइम नहीं है, डेफिनेटली आएगा, मैं वीडियो बना दूंगा, लेकिन एक बार 100% पैसा डाल के आप भूल गए कि भाई मुझे अब देखना ही नहीं है कि मेरे पैसों का क्या हुआ। ठीक है, चलो मैं ना थोड़ा सा इस फंड के बारे में बताऊंगा और जब कैलकुलेशन करूंगा लाइव तो थोड़ा देखना आप कि कैलकुलेशन में वैल्यू कितनी आती है। चलो ठीक है, चलो मैं ग्रो एप्लीकेशन डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, डाउनलोड कर सकते हो, कोई कमीशन नहीं रहता है यहाँ। शानदार एप्लीकेशन है, मतलब एक ही छत में आपको बहुत सारे म्यूचुअल फंड, बहुत सारे कंपनियां मिल जाएंगी, तो बहुत अच्छा है। और डायरेक्ट एप्लीकेशन होता है, अगर आप कंपेयर करते हो ब्रोकर से, कंपेयर कर सक-, कर सकते हो बैंक से, तो यहाँ आपका डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होता है, तो अच्छी बात यह है। चलो मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग सबसे पहले आपके लिए ऑन करूंगा, सो that आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि ऐसा कौन सा फंड है जिसके बारे में बात कर रहा हूं। बहुत पुराना फंड है और मेरा फेवरेट फंड है वो देखा जाए तो। अब ये फेवरेट मेरा है मतलब ये नहीं कि आप भी करो इन्वेस्टमेंट, आप समझ के, सोच के, रिसर्च करके करो, मैं हमेशा ये कहता हूं। चलो ठीक है, अब देखो इस फंड की जब बात करूंगा, ये फंड है निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड की बात करूंगा मैं। अब निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड ने अभी तक कितना 17% रिटर्न दिया है, पुराना फंड है भाई, बहुत पुराना फंड है। बोलोगे आजकल का फंड है क्या भैया? नहीं नहीं भैया, बहुत पुराना फंड है। पहले ये रिलायंस हुआ करता था, अभी निप्पॉन हुआ। 17% अभी फ्लैट रिटर्न मिला है, सोचो 17% रिटर्न। अब बोलोगे 17% फ्लैट रिटर्न मिला है तो क्या मैं इसमें इन्वेस्ट 100 रुपए से भी कर सकता हूं? हाँ भैया हाँ कर सकते हो, आप 100 रुपए से भी इन्वेस्ट कर सकते हो। डिपेंड करता है कि आप कितना बचा सकते हो, जितना बचाओगे उतना आप इन्वेस्ट करोगे, सिंपल सी बात है। रेटिंग अच्छी है। अब बोलोगे मैं पैसा इसमें डालता हूं भैया तो पैसा मेरा जाता कहां है? क्योंकि सहारा में जितने लोग का पैसा गया, काफी लोग सहारा में नुकसान कर गए, वो भी पैसा डालते थे दुकान में, आप कहीं भी घर में लोग आता था, एक बंदा आता था और बंदा आके क्या करता था, वो बंदा आके क्या करता था, वो पैसा थोड़ा बहुत कलेक्ट कर देता था। अब पैसा कलेक्ट कर लिया बंदा, कलेक्ट करके पैसा क्या करता था बंदा, वो वो जाता था, लेकिन किसी को पता नहीं चलता था कि पैसे मेरे कहां जा रहे हैं। अब निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड की बात करोगे, 17% फ्लैट रिटर्न आपको दिख रहा होगा, मिल चुका है, ठीक है। फंड साइज अच्छा है, 15,000 लोग करोड़ इस फंड में लगा हुआ है। 100 रुपए से इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हो, अच्छी बात है इसमें, ठीक है। अब होल्डिंग, अब इसीलिए मैं बोलता हूं आप पता चलना चाहिए आपको कि जब आप पैसा डालते हो आपके पैसे कहां जा रहे हैं। देखो आप पैसे डालते हो तो आपका पैसा स्टॉक मार्केट में जाता है, शेयर मार्केट में पैसा जाता है, और जो शेयर मार्केट कंपनियां कमाती हैं ना तो आपको म्यूचुअल फंड में देती हैं। अब कौन जिम्मेदार होता है भाई? म्यूचुअल फंड मैनेजर। जैसे हर कंपनी के मैनेजर होते हैं, यहां भी इसीलिए बोलता हूं कि यहां पैसा डालने के बाद ना टेंशन नहीं रहती दिमाग की, ठीक है। इसीलिए कहता हूं आपने डाल दिया, म्यूचुअल फंड मैनेजर देख रहा है कि भाई पैसा मेरा कहां कहां जा रहा है, बहुत सारी कंपनियों में पैसा आपका जा रहा है, इसीलिए तो कंपनियां ग्रोथ करती हैं तो आपका पैसा भी बढ़ता है। इसीलिए कहता हूं मैं शुरुआत करने की देरी होती है, और घर घर sip मिशन के माध्यम से काफी लोगों की मदद हो रही है, थैंक्स टू गॉड रियल में हो रही है। एक कम पढ़ा लिखा हुआ व्यक्ति भी बहुत अच्छा से इन्वेस्टमेंट शुरू कर रहा है, तो अच्छी बात है, आपको नॉलेज मिलते रहना चाहिए, इन्वेस्टमेंट की जर्नी कंटिन्यू करते रहो। तो देखो निप्पॉन ने आपको 17% रिटर्न दिया है, शानदार रिटर्न आपको दिया है, जो ये बताता है कि भाई रिटर्न बहुत अच्छा है, रैंकिंग भी इसकी अच्छी है, फंड मैनेजमेंट बहुत पुराना फंड है, 15-16 साल हो चुका है। मैं इसीलिए कहता हूं कि काश मुझे पहले पता चलता होता तो आज ये 25 की वैल्यू 3 हो जाती। अब बोलोगे कौन कौन से रियल में कैसे हो जाएगा, तो मैं आपको ना सिंपल सा sip कैलकुलेटर दिखाऊंगा, डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं, आप भी कैलकुलेट कर सकते हो उसमें। अब देखो, अब sip कैलकुलेटर में आपके पास ऑप्शन रहता है, बहुत सारा sip कर सकते हो, Lumpsum कर सकते हो। मैं Lumpsum की बात कर रहा हूं क्योंकि मुझे एक बार में पैसा डालना था। अब चलो समय बीत गया, लेकिन आप आज भी डाल सकते हो। इंडिया का मार्केट लगातार ग्रोथ हो रहा है, आप देख रहे हो, निफ्टी 50 की बात करो, सेंसेक्स की बात करो, लगातार ग्रोथ हो रही है। अब अगर इंडिया में हम पैसा लगाएंगे तो पैसा हमारा बनेगा। अब देखो मैं सिंपल क्या बात कर रहा था, अगर मैं 25,000 डाल दिया होता, रिटर्न मुझे 17% मिल रहा है, एज्यूम करता कि हो सकता है आने वाले समय में भी मिले, 17% भी अगर मिलता तो मैं आने वाले कितने साल की बात करूंगा, 16 साल की। अब 16 साल की बात करोगे तो भाई लगभग मैं केवल 25 डाला था। कितनी ताकत होती कंपाउंडिंग के, सोचो। डिटेल में जाओगे यहां क्लियर दिखेगा। 5 साल बाद आप 25 का 54 हो रहा है। शुरू में कभी नहीं दिखता म्यूचुअल फंड कि आपको पैसे बढ़ रहे हैं, धीरे धीरे दिखता है, धीरे धीरे आपको दिखता है। आप सामने देखो, 5 सालों में 25 की वैल्यू 54 हुई थी, ठीक है। वही 8 सालों में 25 की वैल्यू 27,000 हुई, ठीक है। 25 साल, अगर 10 सालों की बात करें तो वही 1.2 लाख हुई, ठीक है। मैं यहां 16 साल की बात कर रहा हूं, अगर आप एक साल दो साल और रुक जाते तो ये वैल्यू लगभग 4 लाख हो जाएगी। डिटेल में आपको दिख रही है वैल्यू पूरी। मतलब आप कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट अगर 30 साल के लिए कर दो, मान लो अगर आपकी एज यहां ट्वेंटीज में है, आपने कॉलेज में एडमिशन लिया, 25,000 एक बार डाल दिया आपने, 30 साल भूल गए भाई वो पैसा, मुझे देखना ही नहीं वो पैसा कहां गया, क्योंकि मैं स्टॉक मार्केट इन्वेस्ट कर रहा हूं, कहीं और इन्वेस्ट कर रहा हूं, कहीं और कुछ भी कर रहा हूं, लेकिन मुझे ध्यान नहीं था पैसों का। अचानक से पता चला 30 साल हो गए इन्वेस्ट करते करते। अब सोचो वह वैल्यू जो आपने 25,000 डाल दिया था, आज वो वैल्यू दिख रही है कितनी, 27 लाख। ये कंपाउंडिंग ताकत होती है, आपको ब्याज पे भी ब्याज मिलता है, यही होती है ताकत। इसीलिए मैं आपको दिखाना चाह रहा था, मेरा मकसद क्या था आपको बताने का। हालांकि इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हो बहुत अच्छी बात है, SIP mutual fund videos बना रहा हूं बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये मोटिवेशन, ये जो है ना, जो मेरे अंदर दर्द है ना, ये मैं नहीं चाहता कि आप लोग के अंदर भी रहे। इसीलिए जल्दी से जल्दी इन्वेस्टमेंट चालू करो। जितना जल्दी चालू करोगे उतनी जल्दी वैल्यू आपको कंपाउंडिंग की ताकत दिखेगी और आपका पैसा बनेगा, राइट। वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी होगी, डेफिनेटली अच्छी लगी होगी, लाइक कर देना, दोस्तों शेयर करो, क्योंकि बहुत लोग को नहीं पता है आपके आसपास के लोगों के बारे में कि ये रियल में ताकत होती है म्यूचुअल फंड की, कंपाउंडिंग की ताकत इसी को कहते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।